Hello and welcome to the Polity Weekly Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के इस वीडियो सेशन में हम लास्ट वीक के पॉलिटी के सेक्शन से रिलेटेड जो भी current affairs है उसको डील करने वाले हैं। हमने लास्ट वीक थर्सडे को नाइनटीन्थ ऑफ मई तक के जितने current affairs उसे डील कर लिए थे और इस वजह से आज के वीडियो में हम 20 से 26 मई के बीच में पॉलिटी के सेक्शन से रिलेटेड जितने current affairs है उसे डील करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स देख लेते हैं कि क्या कुछ इंपॉर्टेंट घटा last week in this particular section. तो सबसे पहला न्यूज़ जो है वो एक अपॉइंटमेंट से है। सोमालिया देश में एक नए राष्ट्रपति की नियुक्ति हुई जिनका नाम है हसन शेख मोहम्मद। जापान में क्वाड लीडर्स समिट, तो 2022 में आप एक दो दिन से न्यूज़ में काफ़ी सुन रहे होंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जापान के इस क्वाड समिट में शामिल होने के लिए गए और इससे रिलेटेड बहुत सारी आपको न्यूज़ हाइलाइट्स मिल रही होंगी, तो हम इस क्वाड समिट पर भी नज़र डालेंगे। चीन में भी एक समिट होती है जिस जो कि ब्रिक्स से संबंधित है, जिसमें जितने भी ब्रिक्स देश हैं वहाँ के जो विदेश मंत्री हैं उन्होंने बैठक की। तो चीन में आयोजित की गई ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक। कोलकाता में राजा राम मोहन रॉय की 250वीं जयंती पर समारोह किया गया। तो भारतीय पुनर्जागरण के अग्रदूत राजा राम मोहन रॉय की 250th anniversary Kolkata में मनाई जा रही है और वहां पर उसका एक उद्घाटन समारोह हुआ, उससे रिलेटेड न्यूज़ देखेंगे। उसके बाद एक न्यूज़ है इंटर स्टेट काउंसिल या अंतर्राज्यीय परिषद के पुनर्गठन से संबंधित। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपकी सीधा सीधा पॉलिटी के एक टॉपिक से रिलेटेड है। कुछ रीअरेंजमेंट, कुछ रीऑर्गेनाइजेशन किया गया है इंटर स्टेट काउंसिल के कॉम्पोजिशन में। ठीक है, तो ये चार पांच न्यूज़ आज के आ, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। सबसे पहले एकदम सिंपल फर्स्ट न्यूज़ से हम स्टार्ट करते हैं। तो सोमालिया, जो कि कहाँ है सोमालिया भाई? हॉर्न ऑफ अफ्रीका जो हम कहते हैं ना, जो पूर्वी अफ्रीका है, पूर्वी अफ्रीका में आपने कभी अफ्रीका का ऐसा मैप देखा होगा, इसमें हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, वहां पे तीन देश हैं। ठीक है, एक है आपका सोमालिया, एक है आपका इथोपिया और एक है आपका जिबूती। ठीक है, तो ये इसे अफ्रीका का सिंग या हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहा जाता है। तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका के तीन देशों में से एक सोमालिया में एक नए राष्ट्रपति की नियुक्ति हुई है जिनका नाम है हसन शेख मोहम्मद। हसन शेख मोहम्मद सोमालिया के नए राष्ट्रपति नियुक्त हुए। ये पूर्व में भी सोमालिया के राष्ट्रपति रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं सेकेंड पॉइंट में 2012 से लेकर 2017 के बीच में ये सोमालिया के राष्ट्रपति थे। ये पुनः राष्ट्रपति के पद पर निर्वाचित हुए हैं। ठीक है, जो सोमालिया में वहाँ के विधायक हैं उन्होंने इन्हें राष्ट्रपति चुना है। तो जैसे कि पहली लाइन में आप देख पा रहे होंगे, सोमाली विधायकों ने पूर्व नेता हसन शेख मोहम्मद को अफ्रीकी देश का अगला राष्ट्रपति चुना। इस अफ्रीकी देश का एक्चुअली होना चाहिए अगला राष्ट्रपति चुना है। इनके पहले जो राष्ट्रपति थे जिनको इन्होंने हराया, उनका नाम था मोहम्मद अब्दुल्लाह मोहम्मद अब्दुल्लाही। मोहम्मद अब्दुल्लाही मोहम्मद इनके पूर्व में जो राष्ट्रपति थे उनका नाम था, ठीक है। तो ये जो कंपटीशन था इनके और इनके बीच में था, हसन शेख मोहम्मद के बीच में, लेकिन करीब एक सौ पैंसठ वोट से इनको जीत हासिल हुई इस चुनाव में। तो इस तरह से ये वहाँ के नए राष्ट्रपति बन गए, ठीक है। तो नाम याद रखेंगे, हसन शे-, हसन शेख मोहम्मद। दूसरा कि ये पूर्व में भी वहाँ के राष्ट्रपति थे दो हज़ार बारह से सत्रह के बीच में। सोमालिया का जिक्र आता है तो सोमालिया एक अफ्रीकी देश है जिसमें ख़ासतौर पर जो पूर्वी अफ्रीकी आपका, अ, पार्ट है जो गल्फ ऑफ एडन के तरफ आता है, आप मैप में देखिएगा, जिसे हम हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहते हैं, वहाँ के जो तीन देश होते हैं उनमें से एक देश है सोमालिया, जिसकी राजधानी है मोगादिशु, ठीक है। आपके लिए इस न्यूज़ में इतना ही जानना काफ़ी है, ठीक। चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज़ में। दूसरी न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी दो चार दिनों से काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रही। हाल ही में जापान में क्वाड समिट आयोजित की गई जिसमें न-, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत से हिस्सा लिया था, ठीक है। तो पहले मैं जो कुछ लिखा है उसे आपको बता देती हूँ, फिर उसके बाद एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बताऊंगी। तो जापान में क्वाड लीडर समिट 2022 आयोजित की गई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 24 मई को होने वाली, 24 मई को संपन्न हुए इस समिट में भारत के तरफ से हिस्सा लिया। इस समिट में जो बाकी के देश हैं उनके प्रमुखों की बात करें अगर हम, तो ऑस्ट्रेलिया में अभी हाल फिलहाल में एक चुनाव हुए, वहाँ पे एक वहाँ के नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री जिनका नाम है एंथनी अल्बनीस, उन्होंने भी इसमें हिस्सा लिया। और यूएसए के राष्ट्रपति जो बाइडेन और जापान के फूमियो किशिदा। तो Narendra Modi, Joe Biden, Fumio Kishida, Anthony Albanese, इन चार नेताओं ने जापान में संपन्न इस क्वाड समिट में भाग लिया 24 मई 2022 को। This is the news. और इस पर्टिकुलर समिट में जो दो तीन मुद्दों पर इन लोगों ने खासतौर पर चर्चाएं की, देखिए एक समिट में, एक शिखर सम्मेलन में इन चारों नेताओं ने मुलाकात तो की ही, साथ ही साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने द्विपक्षीय वार्ता भी की, यानी बायलैटरल कॉन्वर्सेशन नेगोशिएशन भी किया बाकी की तीन नेताओं के साथ, ठीक है, जिसमें खास तौर पर इस पूरे रीजन में, अब क्वाड क्या है, कब बना हुआ, मैं उस पर आऊंगी मैं अभी। इस पूरे रीजन में जिस क्षेत्र के लिए इन लोगों ने ये टाई बनाया है, उस पूरे रीजन में आतंकवाद और हिंसक चरमपंथ के खिलाफ इन लोगों ने कुछ ना कुछ स्टेप लेने की बात की। जो भी हाल फिलहाल में पठानकोट में हमला हुआ था उसकी निंदा की गई और चरमपंथियों द्वारा और आतंकवादियों द्वारा हाल फिलहाल में जितनी एक्टिविटीज़ की गई उनको भी निंदनीय करार दिया गया। तो एक आतंकवाद के मुद्दे पर चर्चा हुई। दूसरा, जाहिर सी बात है, कोरोना के बाद किस तरह से अर्थव्यवस्था और बाकी चीज़ों को पटरी पर लाया जाए, इस पर भी बातचीत हुई। और उसके अलावा इंडो पैसिफिक रीजन जो होता है, जो भारत और पैसिफिक ओशन के एरिया के इर्द गिर्द वाला रीजन है, वहाँ पे क्या-क्या चैलेंजेस हैं, क्या-क्या मौके अपॉर्चुनिटीज़ हैं आने वाले काल में, आने वाले टाइम पर, इस पर भी इन्होंने चर्चा की। ठीक है, तो कुल मिलाकर के आतंकवाद, चरमपंथी एक्टिविटीज़ के खिलाफ, उनके खिलाफ इन्होंने बातें की और ख़ासतौर पे उन एक्टिविटीज़ की निंदा की। दूसरा, पोस्ट कोरोना किस तरह से डेवलपमेंट को वापस उसी स्पीड में लाया जाए, उस पर चर्चा की। और जिस रीजन का ये टाई अप है, ख़ासतौर पे इंडो पैसिफिक रीजन, वहाँ पे आने वाले समय में क्या-क्या चैलेंजेस हैं और अपॉर्चुनिटी है, उस पर ये बातचीत हुई। तो ये दो तीन मुद्दों को आप याद रखिएगा। इस हाल फिलहाल में 24 मई को संपन्न हुई जापान की क्वाड समिट। याद रखना कहाँ हुई? जापान। कब हुई? 24 मई। और ये चारों नेताओं के नाम आप डायनामिक पोर्शन में याद रखेंगे। फाइन। अब बात आती है क्वाड है क्या। तो जैसे कि आप इसकी पहली लाइन में देख सकते हैं, चतुर्भुज सुरक्षा वार्ता। इसका एक्चुअली में फुल फॉर्म है quadrilateral security dialogue. See, Quad is not an acronym. देखो इसको कभी ना आप ऐसे मत लिखिएगा, मतलब it is not Q U A D in capital. चारों लेटर कैपिटल में नहीं, ऐसा नहीं कि क्यू से अलग है, यू से अलग है, ए से अलग है, डी से अलग है। एक्रोनिम का मतलब होता है वो सारे कैपिटल में इसलिए होता है कि हर एक लेटर का कोई ना कोई मतलब होता है। ये क्वाड में आप सिर्फ क्यू कैपिटल लिखेंगे, यू ए डी जो है वो स्मॉल लिखेंगे, because ये क्वाड्रिलेटरल का शॉर्ट फॉर्म है बस। ये एक्रोनिम नहीं है, क्वाड्रिलेटरल का शॉर्ट फॉर्म है। ठीक है, तो पहली बात तो ध्यान रखें कि इसका जो एक्चुअली में फुल फॉर्म है वो है क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। तो यहाँ पे एक शब्द आप देख पा रहे होंगे, सुरक्षा वार्ता। चार देशों के बीच में ये एक तरह की इंटर गवर्नमेंटल सिक्योरिटी फोरम है, अंतर सरकारी सुरक्षा फोरम है ये। क्या कहा मैंने? Inter governmental security forum. चार देश इसलिए क्वाड बोला गया, ठीक है। तो चार देशों के बीच में एक तरह के एक सिक्योरिटी डायलॉग, एक ऐसा संगठन बनाया गया है जो चार देशों की सिक्योरिटी कंसर्न से संबंधित है, ठीक है। इस क्वाड की जो चार देशों की बात हो रही है, इसमें ये चार देश शामिल हैं, इंडिया, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। इंडिया, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। और इसलिए बार बार अभी जब मैं इंडो पैसिफिक, इंडो पैसिफिक रीजन बोल रही थी, तो जाहिर सी बात अगर मैं इंडो पैसिफिक रीजन बोल रही तो इंडो पैसिफिक में एक तो हो गया इंडिया, दूसरा आपका पैसिफिक में अगर आप ऐसा इंडिया के इस तरफ देखें तो यहाँ पर आपका यूएसए भी आ जाता है, पैसिफिक में ऊपर देखें तो जापान भी आ जाता है, पैसिफिक में साउथ पैसिफिक में देखें तो ऑस्ट्रेलिया भी आ जाता है। तो नॉर्थ पैसिफिक, पैसिफिक में जापान, साउथ पैसिफिक में ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। ईस्ट पैसिफिक में अगर आप देखें तो यूएसए आ जाता है, वेस्ट पैसिफिक में देखें आप तो इंडिया आ जाता है। तो पैसिफिक ओशन के इर्द गिर्द ये चार जो देश हैं, इन चारों के बीच में एक तरह का सिक्योरिटी डायलॉग है।
ठीक है, क्लियर है। ये क्वाड जो स्थापित हुआ या जो गठित हुआ ये सन 2007 में हुआ, 2007। उस वक्त जापान के जो प्रधानमंत्री थे शिंजो आबे, उनके इनिशिएशन से ये स्टार्ट हुआ और बाकी देशों के प्रमुखों ने भी इसमें हामी भरी और वहाँ से उस तारीख से यानी 2007 से ये सिक्योरिटी डायलॉग आज तक चलता आ रहा है। अब आप कहेंगे कि ठीक है, इंडो पैसिफिक रीजन में ये चार देशों का एक समूह है, एक तरह का सिक्योरिटी डायलॉग है, तो समझ में आ रहा है, लेकिन इनका मकसद क्या है भाई? इस एरिया में एक बहुत बड़ा, एक कह सकते हैं बहुत बड़ी ताकत है और वो है चीन। एशिया में और ख़ासतौर पर जिस क्षेत्र की मैं बात कर रही हूँ, इंडो पैसिफिक रीजन, इसमें अगर आप देखेंगे बहुत बढ़ती हुई एक ताकत है और वो है चीन। तो ये जो सिक्योरिटी डायलॉग है ना, ये दरअसल चीन की बढ़ती हुई इकोनॉमिक और मिलिट्री पावर के अगेंस्ट बनाया गया है और इसीलिए चीन जो है ना इसके अगेंस्ट रहता है और चीन क्वाड को एशियन नाटो बोलता है। नाटो तो सभी जानते हैं, लास्ट क्लास में बताया भी मैंने आपको, और आप लगातार नाटो सुन रहे हैं कि क्या है, और आप जानते हैं कि नाटो को बनाने का मेन मकसद है रूस के पावर को कम करना। बिल्कुल वैसे ही आप मान सकते हैं कि चीन क्वाड को अपनी शक्ति के सामने एक बड़ा चैलेंज देखता है। चीन सीधा सीधा क्वाड को ये मानता है कि भाई ये एशिया का नाटो है जो उसकी बढ़ती हुई शक्ति के खिलाफ बनाया गया। बाकी इन लोगों का ये कंसर्न है मेनली कि जो चीन की बढ़ती हुई ताकत है, चाहे वो आर्थिक ताकत हो, चाहे उसकी सामरिक ताकत हो या उसकी सैन्य ताकत हो, उसका कहीं नुकसान इन देशों को ना हो जाए, इस वजह से अपनी सुरक्षा के लिए इन लोगों ने ये संगठन बनाया है। ठीक है, तो समझ में आई बात कि क्यों बना, कब बना, किन के द्वारा बना, कौन से रीजन में बना। एक्चुअली ना ये पूरा एरिया जिसकी मैं जिक्र कर रही थी ये एक्चुअली एशिया पैसिफिक कहलाता है। इन्हीं लोगों ने इस शब्द को रिप्लेस करके क्वाड के जरिए इंडो पैसिफिक कर दिया, इंडो पैसिफिक। तो मतलब इसमें ना स्पेसिफिकली इंडिया को शामिल किया गया है और सिर्फ चीन नहीं, Middle East countries, west countries में भी जो ऑयल एक्सपोर्टर कंट्रीज हैं उनके भी खिलाफ ये मान के चले, क्योंकि एशिया बोलोगे तो वो पूरे मिडिल ईस्ट और पश्चिम एशियाई देश सब आ जाएंगे इसमें, तो उनको भी एक्सक्लूड करता है ये क्वाड। इसमें कोई अरब देश नहीं है और कोई देश नहीं है, लेकिन अरब देशों की जो बढ़ती हुई तेल की वजह से ताकत है और चीन की जो सैन्य और आर्थिक ताकत जो बढ़ रही है उसके खिलाफ है, इसलिए एशिया वर्ड को हटाकर इन्होंने इंडिया वर्ड जोड़ दिया। तो ये जो रिप्लेसमेंट ऑफ वर्ड किया है वो इन्हीं लोगों ने किया है। तो एशिया पैसिफिक की जगह अब ये जो रीजन के ऊपर फोकस करते हैं वो है इंडो पैसिफिक रीजन। ठीक है, तो ये है क्वाड। मैं समराइज कर देती हूँ। तो भाई क्वाड जो है वो एक शॉर्ट फॉर्म है क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग का, जिसमें चार इंडो पैसिफिक रीजन के देश शामिल हैं, इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएसए। ठीक, ये एक इंटरगवर्नमेंटल सिक्योरिटी फोरम है जो सन 2007 में प्रधानमंत्री जापान के जो हैं शिंजो आबे, उनके इनिशिएशन से बनाया गया था। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। खास तौर पर चीन और बाकी तेल निर्यातक जो देश हैं उनकी बढ़ती हुई सामरिक जो शक्ति है उसके खिलाफ अपने सुरक्षा कारणों से ये बनाया गया था। ठीक, सो that is it, इसका बैकग्राउंड है। और डायनेमिज्म में आप याद रखेंगे कि इस समिट में इन चारों देशों के कौन-कौन से मुखिया शामिल है, जो मैंने आपको बताया, भारत से प्रधानमंत्री मोदी और ऑस्ट्रेलिया से एंथनी अल्बनीस, यूएसए से जो बाइडेन और जापान से फुमियो किशिदा। ठीक है, और जिन मुद्दों पर खासतौर पे बात हुई वो, वो उसी इंडो पैसिफिक रीजन में क्या-क्या चैलेंजेस अपॉर्चुनिटी है। दूसरा मैंने कहा कोरोना के बाद किस तरह से हम विकास करें, और तीसरी बात इस एरिया में जो भी आतंकवादी गतिविधियां हुई उसकी इन लोगों ने निंदा की। ये इसका क्रक्स है। ठीक, समझ में आ रही बात? चलिए इस न्यूज में इतना ही, बढ़ते हैं जल्दी से आगे हम अगली न्यूज पर। ये न्यूज एज सच बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, but then to dynamic factor को आप ध्यान में रखेंगे। तो जिस तरह से क्वाड है, ऐसे ही एक इंपॉर्टेंट जियोपॉलिटिकल ग्रुप है, जियोपॉलिटिकल तो नहीं बोलूंगी, एक इकोनॉमिक ग्रुप है जिसका नाम है ब्रिक्स। ठीक है, तो चीन में हाल में ही ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक आयोजित की गई। याद रखेंगे क्वाड की बैठक कहाँ गई, आयोजित की गई थी? जापान में। और चीन में ब्रिक्स के विदेश मंत्रियों की बैठक आयोजित की गई है, जिसमें भारत के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, इन्होंने पार्टिसिपेट किया। ठीक, और ब्रिक्स के इस समिट में जो मेन मुद्दे पर इन विदेश मंत्रियों की चर्चा हुई वो था अगेन रूस यूक्रेन युद्ध। विदेश मंत्रियों ने यूक्रेन की स्थिति पर चर्चा की और रूस और यूक्रेन के बीच वार्ता का समर्थन किया। तो everyone wants peace between these two countries because everyone, not only the citizens and the leaders of those two countries, but all the countries of the world are suffering because of this war, because of this battle. तो इसलिए आप हर जगह जहाँ पर भी आपकी द्विपक्षीय वार्ताएं हो रही हैं या जो भी शिखर सम्मेलन हो रहे हैं, सब में आप एक मुद्दा रूस यूक्रेन वॉर को देखते होंगे और हर कोई चाह रहा है कि युद्ध जल्द से जल्द समाप्त हो जाए। तो इन लोगों की भी चर्चा में मेन विषय यही था। सभी विदेश मंत्री हैं तो जाहिर सी बात है इनके अंडर सारे के सारे डिप्लोमेट्स होते हैं, हर देश के जो डिप्लोमेट्स होते हैं, हाईएस्ट ब्यूरोक्रेट्स जो विदेशों में एक देश का प्रतिनिधित्व करते हैं, वो इन विदेश मंत्रियों के अधीन ही होते हैं। तो इस वजह से इनकी जो ये चर्चा है काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से ये नेगोशिएशन करवा पाएंगे, किस तरह से ये एक तरह का बीच का रास्ता निकलवा पाएंगे, किस तरह से ये परसुएट कर पाएंगे रूस और यूक्रेन को कि आपस में चर्चा करके युद्ध को समाप्त कर सकें। तो इनका जो मेन फोकस था मीट करने का वो रूस यूक्रेन युद्ध ही था। ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना है रूस यूक्रेन युद्ध पर चर्चा करने के लिए हुई। दूसरी चीज चीन में आयोजित की गई। ठीक, अब ब्रिक्स की एक तरह की समिट है तो जाहिर सी बात है फिर से ब्रिक्स हाईलाइट हो जाता है, तो दोबारा हम देख लेते हैं ब्रिक्स के एक बैकग्राउंड को। तो ब्रिक्स एक फाइव मेंबर्ड ऑर्गेनाइजेशन है, एक तरह की इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका गठन सन 2001 में हुआ था और इसमें ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है और इन्हीं के कंट्रीज के एब्रीवेशन से ही ये वर्ड ब्रिक्स बनता है। B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China and S for South Africa. Initially क्या था, ब्रिक था सिर्फ, साउथ अफ्रीका बाद में जोड़ा गया तो ये ब्रिक्स से ब्रिक्स हो गया। ठीक है, तो याद रखिए 2001 में स्थापना हुई, इसमें पांच सदस्य हैं, एक तरह की इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन। इकोनॉमिक इसलिए क्योंकि ये पांचों देश जो हैं, अगर आप अर्थव्यवस्था के हिसाब से देखें तो वर्तमान में डेवलपिंग कंट्रीज की कैटेगरी में आते हैं, विकासशील देश। लेकिन खास बात यह है कि दुनिया में जितने भी विकासशील देश हैं उनमें जो सबसे मजबूत अर्थव्यवस्थाएं हैं वो यही हैं। तो आप कह सकते हैं कि ब्रिक्स ऐसे पांच विकासशील देशों का समूह है जिनका जो विकासशील देशों में क्रम है वो सर्वोच्च है। मतलब इनकी जो अर्थव्यवस्था विकासशील देशों में सबसे मजबूत मानी जाती है। तो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से ही ये पूरा का पूरा समूह बनाया गया है। ठीक है, तो याद रखेंगे कब स्थापना हुई, इसके सदस्य देश कौन है और एक डेवलपिंग कंट्री का ग्रुप है। लास्ट लाइन भी आप इसमें एक रिपीटेटिव तौर पे देख सकते हैं। ब्रिक्स के सभी सदस्य विकासशील या नव औद्योगिक देश हैं जिनकी अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ रही है, यानी जो इनका ग्रोथ रेट है जीडीपी का वो हाईएस्ट है among all the developing countries. Fine, तो ठीक, ये न्यूज़ का डायनामिक पार्ट याद रखें। विदेश मंत्रियों की चर्चा, एस जंग, एस जयशंकर ने हमारे यहाँ से पार्टिसिपेट किया, रूस यूक्रेन युद्ध पर चर्चा हुई, चीन में ये सम्मेलन हुआ और फिर ब्रिक्स का ये बैकग्राउंड याद रखेंगे स्टैटिक पार्ट में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे हम अगली न्यूज़ पर। अगली न्यूज़ आपकी हिस्ट्री से रिलेटेड है। तो भाई भारतीय पुनर्जागरण के अग्रदूत यानी the father of Indian Renaissance Raja Ram Mohan Roy की 22 मई 2022 को जयंती थी और इसी उपलक्ष्य में संस्कृति मंत्रालय ने कलकत्ता में एक वर्ष तक चलने वाले कुछ आयोजन के समारोह का उद्घाटन किया। ठीक है, तो 22 मई 2022 को राजा राम मोहन रॉय की 250वीं जयंती थी, जिसके उपलक्ष्य में कलकत्ता में इन्हीं के नाम से एक लाइब्रेरी फाउंडेशन है जिसका नाम है Raja Ram Mohan Roy library foundation Salt Lake, वहां पे उद्घाटन उद्घाटन समारोह को आयोजित किया गया। ये जो पूरा समारोह है इनकी जयंती के उपलक्ष्य में पूरे एक साल तक चलेगा, इसलिए याद रखिए 22 मई 2022 से स्टार्ट हुआ और 22 मई 2023 तक ये समारोह चलेगा उनकी स्मृति में। ठीक, इस समारोह के डुअल पर्पस हैं। एक तो वजह है कि राजा राम मोहन रॉय की जयंती है 250वीं।
दूसरा पर्पस ये है कि जिस लाइब्रेरी फाउंडेशन में आयोजन किया जा रहा है उस लाइब्रेरी फाउंडेशन का भी 50वां स्थापना दिवस है। ठीक है, आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे राजा राम मोहन रॉय लाइब्रेरी फाउंडेशन का फिफ्टियथ फाउंडेशन डे भी था और इस वजह से ये दोनों अचीवमेंट्स या मैं कहूँ दोनों चीज़ों को कमेमोरेट करने के लिए पूरा साल भर तक के चलने वाला आयोजन वहाँ पे स्टार्ट किया गया, उद्घाटित किया गया इंडिया के कल्चर मिनिस्ट्री इन्हें संस्कृति मंत्रालय द्वारा। फाइन, ठीक, तो ये थी न्यूज़ जो डायनेमिक पार्ट में आपको याद रखना, एक साल तक चलेगा, याद रखना। कहाँ चलेगा? राजा राम मोहन रॉय लाइब्रेरी फाउंडेशन में। ठीक, पचासवीं वहाँ पे उसका स्थापना दिवस भी है, दो सौ पचासवीं राजा राम मोहन रॉय की जयंती भी है और इसी अवसर पर याद रखिएगा कि उनकी एक प्रतिमा का भी अनावरण किया गया इस पर्टिकुलर लाइब्रेरी फाउंडेशन में और ये पूरा आयोजन कल्चर मिनिस्ट्री कर रही है। तो ये हो, ये तो हो गई न्यूज़ वाली पार्ट। अब हम क्योंकि राजा राम मोहन रॉय का नाम आता है तो हिस्ट्री के एक इंपॉर्टेंट फिगर हैं ये, इससे थोड़ा सा इनके बारे में भी जान लेते हैं स्टैटिक पार्ट के लिए। तो भाई राजा राम मोहन रॉय, जैसे कि मैं बार बार दोहरा रही हूँ, इंडियन रिनासा के फादर, मतलब भारत के पुनर्जागरण के अग्रदूत या जनक माने जाते हैं। जो मॉडर्न इंडियन टाइम्स था, ब्रिटिश टाइम था, उसमें अगर आप सोशल रिफॉर्म्स की बात करते हैं तो सबसे पहला नाम जो आता है वो राजा राम मोहन रॉय का आता है। तो we all know that he was a very great social reformer, एक बहुत बड़े समाज सुधारक थे जिन्होंने अपने कई संगठनों और विचारधाराओं के जरिए अंग्रेज़ों को परसुएट किया और भारत के समाज में फैले अलग-अलग कुरीतियों के ऊपर आघात करके उन्हें बंद करवाने में पूरा पूरा योगदान दिया। ठीक है, तो राजा राम मोहन रॉय का जो जन्म है वो 22 मई, इनका जन्म 22 मई 1972 है ना, ये 72 है, 22 ऑफ मई 1772 का को इनका जन्म बंगाल के राधानगर नाम के गांव में हुआ था, एक ब्राह्मण परिवार में, 22 मई सन 1772 में। ठीक है, और बचपन से ही कहा जाता है कि इनका दिमाग बहुत तेज था। महज 15 साल की उम्र में इन्होंने बांग्ला, संस्कृत, अरबी और फारसी जैसे टफ लैंग्वेजेस में महारत हासिल कर ली थी। He is known as a linguist. कई सारी भाषाओं का ज्ञान था। इनके लिटरेरी वर्क्स जो हैं वो भी आपको कई भाषाओं में मिलेंगे। इन्होंने जो न्यूज़पेपर या पब्लिकेशंस भी निकाले वो भी कई भाषाओं में मिलेंगे। तो बचपन से एक बहुत ही इंटेलिजेंट इंसान थे ये, और इन्होंने फिर आगे चल कर के समाज में जितनी भी रूढ़िवादी प्रथाएं थीं जिससे दूसरों को नुकसान होता था उसके खिलाफ एक बीड़ा उठाया और इसलिए भारतीय समाज को उस आधुनिक युग में उन्होंने एक अलग दिशा दिखाई और एक बहुत बड़े समाज सुधारक बने। तो इसलिए मैं बार बार इनको कह रही हूँ कि ये भारतीय पुनर्जागरण जिसमें आर्य समाज, रामकृष्ण मिशन, अलीगढ़ मुस्लिम आंदोलन, ये सब आता है, उसके अग्रदूत ये माने जाते हैं। इन्होंने एकेश्वरवाद, पर बल दिया। उसके अलावा रूढ़िवाद के खिलाफ थे ये, किसी भी तरह की रूढ़िवाद या ऑर्थोडॉक्सी के खिलाफ थे। इन्होंने मूर्ति पूजा को निषेध किया, मूर्ति पूजा के खिलाफ थे ये। और हिंदू समाज में उस वक्त जितने भी कुप्रथाएं व्याप्त थी, जैसे कि बाल विवाह या विधवा पुनर्विवाह का ना होना या सती प्रथा, इन सभी कुप्रथाओं के खिलाफ इन्होंने बीड़ा उठाया था। इन सभी को कहीं ना कहीं ये अंग्रेज़ों के द्वारा बैन करवाना चाहते थे। इन सभी के लिए भारतीयों के बीच में ये अवेयरनेस पैदा करना चाहते थे अपने संगठनों के द्वारा, अपने आह्वानों के द्वारा। ठीक है, तो वही सारे मुद्दे हुआ करते थे। आर्य समाज हो, चाहे रामकृष्ण मिशन हो, चाहे उस वक्त के जितने भी समाज सुधारक आंदोलन हुए या समाज सुधारी हुए, उन लोगों ने बाल विवाह, सती प्रथा, विधवा पुनर्विवाह का ना होना या और दूसरे जो रूढ़िवादी रस्मों रिवाज थे उनके खिलाफ बीड़ा उठाया और उसमें ये भी थे। ठीक है, एकेश्वरवाद को इन्होंने खासतौर पे बल दिया, रूढ़िवाद के खिलाफ थे, मूर्ति पूजा के खिलाफ थे। ठीक, इनको क्योंकि राजा राम मोहन रॉय बोला जाता है तो राजा की उपाधि दी गई थी अकबर सेकंड द्वारा। अकबर सेकंड जो थे एक मुगल बादशाह थे, उनके पेंशन से संबंधित किसी मुद्दे को लेकर के राजा राम मोहन रॉय उनकी पैरवी करते हुए इंग्लैंड गए थे बातचीत करने के लिए। बस इसी से खुश होकर अकबर सेकंड ने इनको राजा की उपाधि दी थी। ठीक है, इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स लिखी हैं जिसका नाम आपको याद रखना है हिस्ट्री में। एक तो तोहफतुल मुहादीन, दूसरा संवाद कौमुदी, आपने एक न्यूज़पेपर का नाम सुना होगा, प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस और मिरातुल अखबार नाम की पत्रिका। तो संवाद कौमुदी और मिरातुल अखबार पत्रिकाएं, तोहफतुल मुवाहिदीन एक पर्शियन में लिखी गई बुक है और प्रीसेप्ट ऑफ जीसस भी। तो इनकी कुछ प्रमुख रचनाओं के नाम याद रखिए, जन्म याद रखिए, इनकी विचारधाराओं को याद रखिए, ठीक है, इनको दिए गए टाइटल्स याद रखिए और सबसे इंपॉर्टेंट इनके द्वारा बनाए गए संगठन। सन 1814 में अपनी इन्हीं आइडियोलॉजीज पर आधारित इन्होंने एक आत्मीय सभा बनाई थी और इसी का एक विस्तार किया सन 1828 में और वेरी फेमस ब्रह्म समाज का गठन किया। 1828 में ब्रह्म समाज का गठन राजा राम मोहन रॉय ने ही किया था और ब्रह्म समाज की जो विचारधारा थी वो यही सब थी जो अभी आपको मैंने राजा राम मोहन रॉय की बताई और ब्रह्म समाज की सारी एक्टिविटीज इन्हीं चीज़ों के इर्द गिर्द घूमती थी। ठीक है, so that is it. Raja Ram Mohan Roy का नाम हाईलाइट होता है, इस वजह से जाहिर सी बात है एग्जाम में एक प्रोबेबिलिटी बनी रहती है कि हिस्ट्री में इनसे संबंधित कोई एक क्वेश्चन पूछे। प्रीलिम्स में भी आपका पोर्शन है, मेंस में भी पोर्शन है social reforms in modern India, तो क्वेश्चन बिल्कुल आ सकता है। तो ध्यान से इनके बारे में पूरा एक नोट बना करके रखें कि कहीं पर भी क्वेश्चन फंसता है तो आप आंसर कर सकें। ठीक है, सो that is it. इस न्यूज़ के बारे में इतना ही। अब बढ़ते हैं हम आज की लास्ट न्यूज़ से रिलेटेड और वो है इंटर स्टेट काउंसिल से संबंधित अंतरराज्यीय परिषद। तो न्यूज़ ये है कि ये जो अंतरराज्यीय परिषद है इसका पुनर्गठन हुआ है।
इसे रीऑर्गेनाइज किया गया है हाल ही में। इसमें 10 केंद्रीय मंत्री स्थायी रूप से आमंत्रित होंगे। मतलब एक तो ये नया प्रावधान है कि 10 सेंट्रल मिनिस्टर, कैबिनेट मिनिस्टर इसमें इनवाइट किए जाएंगे। दूसरा, सरकार ने अध्यक्ष के रूप में केंद्रीय गृह मंत्री के साथ अंतर्राज्यीय परिषद के स्थायी समिति का भी पुनर्गठन किया। तो इस इंटर स्टेट काउंसिल की एक परमानेंट कमेटी है, स्थायी कमेटी है, उसको भी रीऑर्गेनाइज किया। अब इस स्थायी समिति में ये जो कुछ राज्यों के नाम आप देख रहे हैं, इसके मुख्यमंत्री भी शामिल होंगे। आंध्र प्रदेश, असम, बिहार, गुजरात, महाराष्ट्र, ओडिशा, पंजाब और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी इंटर स्टेट काउंसिल की स्थायी समिति के सदस्य हैं। तो ये है आपका डायनेमिक पार्ट की पुनर्गठन के बाद क्या चीज़ें हुई हैं। अब पुनर्गठन के लिए आपको उसका ओरिजिनल बेसिक बैकग्राउंड तो पता होना चाहिए, तभी तो पता चलेगा कि चेंज क्या हुआ। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं इंटर स्टेट काउंसिल है क्या। कॉन्स्टिट्यूशन का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका इंटर स्टेट काउंसिल, जिसका सीधा सीधा लेना देना इंटर स्टेट रिलेशन और सेंटर स्टेट रिलेशन से है। इंटर स्टेट और सेंटर स्टेट रिलेशंस, अंतर्राज्यीय संबंध और केंद्र राज्य संबंध का जो आप टॉपिक पढ़ते हैं भारत के संघात्मक ढांचे के अंतर्गत, बस उसी से रिलेटेड है ये वाला इंटर स्टेट काउंसिल का टॉपिक। तो भाई आर्टिकल 263 ये कहता है कि यदि कभी ऐसा संभव हो या ऐसा ज़रूरत आन पड़े कि दो राज्यों के बीच समन्वय कायम करने के लिए या केंद्र और राज्यों के बीच समन्वय कायम करने के लिए, यानी कोऑर्डिनेशन बिल्ड करने के लिए किसी परिषद का गठन करना है, तो इंडिया का जो प्रेसिडेंट है वो एक इंटर स्टेट काउंसिल का गठन कर सकता है। मैं दोहराती हूँ संवैधानिक प्रावधान को। आर्टिकल 263 ये कहता है कि सेंटर और स्टेट के बीच कोऑर्डिनेशन स्टैब्लिश करने के लिए या दो स्टेट्स के बीच में कोऑर्डिनेशन एस्टैब्लिश करने के लिए अगर ज़रूरत पड़े तो इंडिया का प्रेसिडेंट एक इंटर स्टेट काउंसिल का गठन कर सकता है। तो इसका जो स्रोत है वो सीधा सीधा एक संवैधानिक प्रावधान है जो 263 में दिया गया। क्लियर? ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसका गठन और पूरा डिटेलिंग कोई अलग से आर्टिकल में, ऐसा राष्ट्रपति को पावर दिया है कि वो इसका गठन कर सकता है। फाइन। उसके बाद क्या हुआ, 1983 से 88 के बीच में केंद्र राज्य संबंध, सेंटर स्टेट रिलेशन से रिलेटेड एक कमीशन बनाया गया था, बहुत फेमस, जो लोग कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं वो इस कमीशन का नाम सुनते होंगे, सरकारिया कमीशन। सरकारिया आयोग सीधा सीधा केंद्र और राज्य संबंध के बीच में जो भी चैलेंजेस हैं या जो जो आगे उसमें परिवर्तन करने हैं उसके लिए बनाया गया था और उन्होंने बहुत सारी सिफारिशें दी थी। उन्होंने इंटर स्टेट काउंसिल का गठन करने की भी सिफारिश दी। तो अभी दो आर्टिकल में तो एक प्रावधान है कि ऐसे किया जा सकता है, लेकिन सरकारी आयोग जो है उन्होंने सिफारिश की कि इंटर स्टेट काउंसिल बनाया जाए। तो बस इसी आयोग की सिफारिश पर सन 1990 में इंटर स्टेट काउंसिल का गठन किया गया। नाम से समझ में आ रहा है, अंतरराज्यीय समन्वय कायम करने के लिए अंतरराज्यीय परिषद। तो 1990 में इंटर स्टेट काउंसिल का गठन किया गया, ठीक है। और इसके गठन में अगर आप इसकी संरचना देखें कि इसका कॉम्पोजिशन कैसे बनाया गया था, वो यहाँ पर दिया हुआ है। जो गठन किया गया उसमें ऐसा प्रावधान था कि इसके अध्यक्ष होंगे प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होंगे, सदस्य सभी राज्यों के मुख्यमंत्री होंगे, साथ ही साथ विधानसभा वाले केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री और विधानसभा रहित जो केंद्र शासित प्रदेश हैं वहां के जो एडमिनिस्ट्रेटर्स होंगे वो इसके सदस्य होंगे, ठीक है। मतलब ये कि ये एक ऐसा काउंसिल है जिसका जो चेयरमैन होगा वो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर होगा। कुल मिलाकर के सेंटर और स्टेट के जो भी गवर्नमेंटल हेड्स हैं, I repeat, centre और स्टेट के जितने गवर्नमेंटल हेड्स हैं, सरकारी मुखिया हैं, केंद्र में कौन है? प्रधानमंत्री, हर राज्य में कौन है? मुख्यमंत्री। वह केंद्र शासित प्रदेश जहां पे विधानसभा है वहां पर भी गवर्नमेंटल हेड कौन है? वहां का मुख्यमंत्री, है ना। और जहां पर आपकी विधानसभा नहीं है वहां पे गवर्नमेंटल हेड कौन है? वहां का प्रशासक, चाहे आप उसको लेफ्टिनेंट गवर्नर बोल लो या गवर्नर बोल लो, जो भी, ठीक है। तो भाई जहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश है वहां के मुख्यमंत्री, सारे राज्यों के मुख्यमंत्री, जहाँ पे विधानसभा सॉरी उस केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री, सारे राज्यों के मुख्यमंत्री, इंडिया का प्राइम मिनिस्टर, ये सब इसके मेंबर्स होंगे। इनके अलावा, इनके अलावा प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत केंद्रीय मंत्री परिषद में कैबिनेट रैंक के छह मंत्री, अब यहाँ पे जो छह मंत्री की बात हो रही है उसी को दस किया गया। अभी जो पुनर्गठन हुआ है ना, उसमें ये जो प्रावधान था कि भाई मुख्यमंत्री तो होंगे, प्रधानमंत्री तो होंगे ही, साथ ही साथ इनके मेंबर्स में प्रधानमंत्री कुछ लोगों को नॉमिनेट करेगा और वो मेंबर्स सेंट्रल कैबिनेट रैंक के होंगे, ठीक। तो इसी में ये जो इनवाइटी मेंबर्स हैं इनकी संख्या बढ़ा करके दस कर दी गई है। तो जो परिवर्तन हुआ वो संरचनात्मक परिवर्तन किया गया। क्लियर है बात? ठीक है। तो यह है इंटर स्टेट काउंसिल 1990 में सरकारिया आयोग की सिफारिश पर बनाई गई थी इंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन को एस्टैब्लिश करने के इरादे से। इसके सदस्यों में ये सारे मेंबर्स शामिल हैं जिसमें आपको अभी पुनर्गठन देखने को मिलता है। अगर आप इसके उद्देश्य की बात करें तो ये लास्ट लाइन पढ़ सकते हैं जो मैं बार-बार कह रही हूँ, उसी को कुछ शब्दों में यहाँ पे लिख दिया है। राज्यों के बीच उत्पन्न होने वाले विवादों की जांच करना और उन्हें सलाह देना, राज्य या केंद्र एवं एक से अधिक राज्यों के समान हित वाले विषयों की पड़ताल तथा विमर्श करने का अधिकार इनके पास प्राप्त है। तो इनके कार्य क्या-क्या होंगे वो यहाँ पर दिया हुआ है। फाइन विद that, ठीक। तो ये न्यूज़ है आपकी इंटर स्टेट काउंसिल से रिलेटेड।
ठीक है, तो ये है आपकी लास्ट न्यूज़। आई होप आपको समझ में आया होगा। इंटर स्टेट काउंसिल हो चाहे राजा राम मोहन रॉय, उनकी जो डायनेमिक पार्ट है उससे ज़्यादा आपका इसका स्टैटिक पार्ट इंपॉर्टेंट है। आज हमारे जो current affairs को डील करने का मकसद है वो यही है कि कई चीज़ें तो सीधी सीधी न्यूज़ से आ जाती हैं, लेकिन ऐसे बहुत सारे पार्ट्स होते हैं कि भाई यहाँ से आता है, यहाँ से आता है, लेकिन ऐसे और भी सारे आपके ग्रे एरियाज होते हैं जो न्यूज़ में रहते हैं, उसको ऐसा सीधा सीधा करंट में तो नहीं पूछता, पर वो क्योंकि न्यूज़ में रहे तो उससे रिलेटेड जो थ्योरी वाला पोर्शन आपके सिलेबस में उसे ज़रूर पूछता है। अब राजा राम मोहन रॉय की जयंती आयोजित की गई, जाहिर सी बात है कलकत्ता में होगी, उसमें वो डायनेमिक में क्या ही पूछेगा, कुछ चीज़ें जो मिसलिनियस मैंने आपको बताया वो ज़रूर पूछ देगा, लेकिन उसकी वजह से राजा राम मोहन रॉय का नाम हाईलाइट हुआ तो उनका हिस्ट्री में क्वेश्चन बन सकता है। पॉलिटी में इंटर स्टेट काउंसिल रीऑर्गेनाइज हुई तो उसमें इंटर स्टेट काउंसिल क्या है, इसका काम क्या है, इसकी संरचना क्या है, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, तो अपने आप को इस तरह से प्रिपेयर करना आप अभी से स्टार्ट कर दे। अभी तक मैंने देखा कई स्टूडेंट सीरियस नहीं है इस नए पैटर्न को लेकर। आप ये ना सोचें कि पहले तो ऐसा नहीं होता था, अब ऐसा क्यों डील किया जा रहा है, क्योंकि पहले जैसे क्वेश्चन पेपर आता था प्रीलिम्स का वो इस बार नहीं आया। आप सभी ने देखा कि प्रीलिम्स का पैटर्न में ज़मीन आसमान का फ़र्क हो गया पहले और अब में। इस वजह से आपको पूरा ओरिएंटेशन, पूरी स्ट्रैटेजी अब नया पैटर्न के हिसाब से खुद को ढालना पड़ेगा, तभी वो स्ट्रैटेजी काम आएगी। ठीक है, पहले आपने जितना कुछ पढ़ा है, आप में से जितने एक्सपीरियंस स्टूडेंट्स है कई सालों से पढ़ रहे हैं, उन्हें भी एक नए सिरे से अपनी कोशिश आगे बढ़ानी पड़ेगी, तरीका स्ट्रैटेजी बदलना पड़ेगा, तभी अगले साल का प्रीलिम्स क्रैक करना ईजी हो पाएगा। ठीक है, तो टफ नहीं है, बस थोड़ा सा आपको अपने तरीकों में चेंज करना पड़ता पड़ेगा। ठीक है, तो हम कहते हैं ना भाई कामयाब वही होता है जो वही चीज़ें जो हर कोई कर रहा है उसे अलग तरीके से करता है। ठीक, ऐसा नहीं कि कोई चीज़ नहीं करता है, नहीं, बस उसका तरीका जो होता है वो अलग होता है। Fine, so that is it. आज के वीडियो में इतना ही। आई होप आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीक पॉलिटी के इंपॉर्टेंट current affairs के साथ। Thank you so much.